हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के daily current affairs के डिस्कशन में। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें आज के इस टॉपिक की, तो फर्स्ट टॉपिक है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट के बारे में। तो यहाँ 2022 की वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट है उसको रिलीज कर दिया गया है। जिस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये रिपोर्ट है वो पब्लिश की जाती है उसका नाम है international energy agency. Students, international energy agency को 1973 में इस्टेब्लिश किया गया था और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है एनर्जी एजेंसी के पर्सपेक्टिव से। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ही यहाँ पे बताती है कि किसी भी कंट्री का अगर ऑयल इंपोर्ट है तो उस ऑयल इंपोर्ट का एक स्ट्रेटजिक रिजर्व होना चाहिए, उसका जो 90 डेज का जो रिजर्व है वो होना चाहिए। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की इन्हीं रिकमेंडेशन को देखते हुए, इन्हीं पैरामीटर्स को देखते हुए इंडिया के द्वारा अपने जो ईस्टर्न कोस्ट और वेस्टर्न कोस्ट के एरियाज़ में यहाँ पे स्ट्रेटजिक ऑयल रिजर्व्स हैं उनको बनाया गया है। स्टूडेंट्स, ये सब बातें इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में हैं। अगर हम बात करें वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट की, तो वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट है वो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा तो रिलीज की ही जाती है, बट ये रिपोर्ट 1998 से कंटिन्यू इसको रिलीज़ किया जा रहा है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा, और ये हर साल ये रिपोर्ट है पब्लिश होती है। अगर हम बात करें इस रिपोर्ट के क्या यहाँ पे ऑब्जेक्टिव हैं, क्या यहाँ पे बातें की जाती हैं, तो इस रिपोर्ट के अंदर बेसिकली यहाँ पे वर्ल्ड के अंदर जो एनर्जी की डिमांड है कि किस तरीके से वर्ल्ड के अंदर एनर्जी का कंजप्शन किया जा रहा है, किस तरीके से जो आने वाली फ्यूचर है उसके अंदर डिमांड है, तो उन सब की यहाँ पे बात की जाती है। इस बार जो वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट है 2022 की जो पब्लिश की गई है, इस रिपोर्ट के अंदर यहाँ पे बताया गया है कि कैसे रसिया और यूक्रेन का जो कन्फ्लिक्ट हुआ है, रसिया और यूक्रेन के इस कन्फ्लिक्ट की वजह से जो एनर्जी की जो स्टेबिलिटी थी वो यहाँ पे कंटिन्यू अनप्रेडिक्टेबल हो गई है। एनर्जी की जो डिमांड है उसके ऊपर यूरोप है, यूरोप को दूसरे सोर्सेज के ऊपर डिपेंड होना पड़ रहा है। इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो विंटर का जो मंथ हैं वो आने वाले हैं। विंटर के मंथ आने वाले आने की वजह से यहाँ पे एनर्जी की जो डिमांड है और जो हीट की हीट की वजह हीट के लिए जो एनर्जी की डिमांड है, आप देखिए कि सर्दी के अंदर आपका जो एनर्जी का डिमांड का जो कंजप्शन है, चाहे वो पानी का गर्म करने के लिए अगर आप गीजर की बात करें हमारे नॉर्मल हाउस होल्ड्स के अंदर, इसके अलावा आप हीटर की बात कर दीजिए, तो इस तरीके की जो एनर्जी की जो डिमांड है वो यहाँ पे इंक्रीज होती है विंटर मंथ के समय में। तो उसकी डिमांड के बारे में भी यहाँ पे बात की गई है कि आने वाले समय में जो एनर्जी की जो डिमांड है वो यहाँ पे इंक्रीज होगी। अगर हम बात करें इंडिया के पर्सपेक्टिव से जो इस रिपोर्ट में बात की गई है, वो यहाँ पे बताया गया है कि इंडिया कोल के ऊपर डिपेंडेंट है और इंडिया को अपने जो एनर्जी के जो सोर्सेज हैं उनको डाइवर्स डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत है। कम्प्लीटली कोल के ऊपर डिपेंड नहीं होना चाहिए। आप देखिए कि कोल की वजह से जो एमिशन होता है और एमिशन की वजह से इस तरीके से जो हमारे टारगेट्स हैं, जो पेरिस के अंदर हमने कोप ट्वेंटी वन जो मीटिंग हुई थी U N F triple C की, U N F triple C की जो ट्वेंटी वन मीटिंग होती है कोप की वहाँ पेरिस के अंदर में, तो वहाँ इंडिया के द्वारा जो भी I N D C targets लिए गए हैं तो उनको अचीव करने में डिफ़िकल्टी होगी, अगर डिफ़िकल्ट होगा अगर इंडिया यहाँ पे कोल के ऊपर कम्प्लीटली डिपेंड होता है। वहीं आपको पता होगा स्टूडेंट्स, कोप ट्वेंटी वन के समय ही, कोप ट्वेंटी वन का जो समय था वहाँ ही इंडिया के द्वारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है उसका इस्टेब्लिशमेंट किया गया इंडिया और फ्रांस के साथ में। अगर हम बात करें इंटरनेशनल सोलर अलायंस की तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो गुरुग्राम नाम का जो शहर है हरियाणा के अंदर, वहाँ पे लोकेटेड है। स्टूडेंट्स, ये पहला एक इंटरनेशनल कोई इंस्टीट्यूशन है जिसका हेडक्वार्टर इंडिया के अंदर लोकेटेड है और वो गुरुग्राम के अंदर लोकेटेड है। स्टूडेंट, जब इंटरनेशनल सोलर अलायंस को जब स्टार्ट किया गया था इंडिया और फ्रांस के द्वारा, तो इसकी मेंबरशिप को लिमिटेड रखा गया था। मेंबरशिप लिमिटेड इस तरीके से थी कि वो कंट्री जो कम्प्लीटली या पार्शली रूप से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न के बीच में आते हैं या पार्शली रूप से आते हैं, उन कंट्रीज को ही मेंबरशिप दी गई थी। प्रेजेंट समय में अगर हम मेंबरशिप की बात करें, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की मेंबरशिप ओपन है, सभी यूनाइटेड नेशन के कंट्रीज जिसको ज्वाइन कर सकते हैं। प्रेजेंटली इसकी मेंबरशिप का जो संख्या है वो भी इंक्रीज हुई है। तो ये बेसिकली एनर्जी को डाइवर्सिफाई करने से रिलेटेड, सोलार एनर्जी के ऊपर इंडिया की जो डिपेंडेंस है उसको इंक्रीज करने से रिलेटेड इंडिया का एक एफर्ट्स था, इंडिया का एक प्रयास था। तो student, this is all about the world energy outlook report जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा निकाली जाती है। 1998 से इसको कंटिन्यू हर साल पब्लिश किया जाता है।
और यहाँ पे वर्ल्ड लेवल पे जो एनर्जी की डिमांड है, जो यहाँ पे कंजप्शन की यहाँ डिमांड है, उन सब की यहाँ पे बातें की जाती हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम एक क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। क्वेश्चन में पूछा गया है कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में का आपने सुना होगा, तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है। स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी को 1973 के समय में इसको इस्टेब्लिश किया गया। उस समय में जो एनर्जी की जो क्राइसिस हुआ उसकी वजह से यहाँ पे इसका जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इस्टेब्लिशमेंट के रूप में इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी आया। अगर हम बात करें इसका हेडक्वार्टर और OECD का जो हेडक्वार्टर है, ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन जो डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्रीज का एक ग्रुप है, तो OECD और अगर हम बात करें इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर एक ही जगह पे लोकेटेड है, वो हेडक्वार्टर है पेरिस के अंदर में। पेरिस जो फ्रांस की कैपिटल है वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। स्टूडेंट्स, यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है या जो ऑफिस है वो भी आपको पेरिस के अंदर मिलेगा। पेरिस काफ़ी कल्चरली सिटी भी काफ़ी कल्चरली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिटी है। इसके अलावा अगर हम बात करें इंडिया के अंदर जिसका हेडक्वार्टर है वो आपको देखने को मिलेगा कि इंडिया के अंदर गुरुग्राम के अंदर इंटरनेशनल सोलार अलायंस का हेडक्वार्टर है। अगर हम बात करें मनीला की, मनीला के अंदर आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक जो फिलीपाइंस की कैपिटल है मनीला, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा साइक्लोन्स भी आते हैं, वो वहाँ लोकेटेड है। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है, उसका हेडक्वार्टर भी फिलीपाइंस के अंदर ही है। स्टूडेंट्स, वियना के वियना के जो ऑस्ट्रिया की कैपिटल है, तो वियना के अंदर आपको बहुत सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेंगे। कुछ ऐसे एरियाज, कुछ ऐसे सिटीज़ हैं जहाँ पे आपको बहुत सारे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के हेडक्वार्टर देखने को मिलेंगे, उनमें वियना भी एक सिटी है। तो यहाँ पे अगर आंसर की बात करें तो पेरिस इसका राइट आंसर है। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, next question is about the Morbi से रिलेटेड है। मोरबी में रिसेंटली वहाँ पे एक केबल ब्रिज था, वो कोलैप्स हो गया, उसकी वजह से ये न्यूज़ के अंदर में था। इसके अलावा वहाँ पे जो रिवर है, मच्छू रिवर जो वहाँ पे फ्लो करती है, मच्छू रिवर के ऊपर ये बिल जो ब्रिज है वो बना हुआ था, केबल के रूप में ये ब्रिज बना हुआ था। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें कि क्या-क्या रीजन्स हैं, क्वालिटी एक रीजन हो सकता है कि उसको क्वालिटी वहाँ पे इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ होगा, वो एक रीजन हो सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारे कुछ रीजन्स हैं। आप देखिए कि जो क्राउड का मैनेजमेंट था वो नहीं हो पाया था, कि उस ब्रिज के ऊपर जो पॉपुलेशन है उनकी जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। दूसरा, यहाँ पे अगर हम बात करें उस वहाँ पे जो एक केबल ब्रिज है उसको झूलतो झूल झूलतो पुल के रूप में जाना जाता है, मीन्स द कि ऐसा ब्रिज जो झूल रहा है, तो इस वजह से <clears throat> अगर आपने देखे होंगे बहुत सारे इसके रिलेटेड जो वीडियोज़ हैं प्रेजेंटली बहुत सारी सोशल मीडिया साइट्स पे सर्कुलेट हो रहे हैं, तो वहाँ पे दिखाया जा रहा है कि कैसे वहाँ पे जो व्लॉगर हैं, कैसे वो जो टूरिस्ट लोग हैं वो वहाँ पे जाते हैं और उसको जो बेसिकली उसको हिलाने के लिए, उसको सेकिंग करने के लिए वहाँ पे एफर्ट्स करते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो कुछ क्वालिटी एक रीज़न है कि क्वालिटी इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाई समय के साथ में। सेकंड अगर हम बात करें क्राउड मैनेजमेंट भी एक रीज़न हो सकता है इस इंसिडेंट के बिहाइंड में। इसके अलावा अगर हम बात करें ये हमारी गवर्नेंस के लिए एक गवर्नेंस का एक इम्पोर्टेंट पिलर है कि यहाँ पे गवर्नेंस प्रोवाइड करवाना गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जितने भी ब्रिज हैं, जितने भी यहाँ पे रिवर्स हैं, ये सभी सेफ होने चाहिए। इनकी वजह से कोई भी ऐसा डिजास्टर है वो क्रिएट नहीं होना चाहिए, कोई भी ऐसा इवेंट है वो नहीं होना चाहिए जिससे बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाए। तो स्टूडेंट्स ये सब गवर्नमेंट की, सिविल सर्वेंट्स की, इन सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसको एग्जीक्यूट करने की उनकी ज़रूरत है, उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाने की उनकी ज़रूरत है। अगर हम बात करें मोरबी नाम की सिटी की, तो स्टूडेंट्स मोरबी बेसिकली यहाँ पे आपको वेस्टर्न गुजरात के अंदर ये एक सिचुएटेड एक सिटी है। मोरबी जो डिस्ट्रिक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है सेरेमिक इंडस्ट्री के लिए। वहाँ पे सेरेमिक फैक्ट्रीज आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगी स्मॉल एंड मीडियम सेक्टर के रूप में। इसके अलावा जो मच्छू रिवर की वजह से ये एक टूरिस्ट अट्रैक्शन भी हुआ करता था, सेरेमिक इंडस्ट्री की वजह से इसका नाम है। अगर हम बात करें जो मच्छू रिवर है उसकी अगर हम बात करें, मच्छू एक बेसिकली एक स्मॉल रिवर है जो यहाँ पे जो माल, मादला जो हिल्स हैं वहाँ से ये राइज करती है और ये रन ऑफ कच्छ के अंदर में फ्लो करती है। तो स्टूडेंट्स इससे पहले भी मोरबी के अंदर कुछ इंसिडेंट्स हो चुके हैं इस रिवर के ऊपर में, वहाँ पे काफ़ी लोगों की जो जान है वो चली गई थी। तो ये, ये सब बेसिकली अगर हम सिविल सर्वेंट्स हैं, अगर हम वहाँ पे उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर पोस्टेड हैं, तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस तरीके के इंसिडेंट्स को हम पहले इनको होने से बचाएं। किस तरीके से बचा सकते हैं कि टाइम से पहले कुछ ऐसे स्टेप्स लिए जाएं जिससे ऐसे कभी भी इंसिडेंट्स ना हों, और क्राउड का मैनेजमेंट सो इम्पोर्टेंट। तो स्टूडेंट्स ये मोरबी से रिलेटेड था। अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट टॉपिक की, next topic is about the special operation medal से रिलेटेड है। स्टूडेंट्स ये मेडल थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के दिन दिए जाते हैं। ये medal basically ministry of home affairs के अंडर में इन मेडल्स को दिया जाता है। जो होम मिनिस्टर होते हैं उनके द्वारा ये जो मेडल्स हैं वो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं।
स्पेशल ऑपरेशन मेडल बेसिकली कोई भी यहाँ पे ऑपरेशन है वो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज के द्वारा कंडक्ट किया जाता है, तो उस ऑपरेशन के समय में किस तरीके से प्लानिंग की गई है, किस तरीके से वहाँ पे एग्जीक्यूशन किया गया है प्लानिंग का अच्छे से, तो उनसे रिलेटेड है स्पेशल ऑपरेशन मेडल। अगर हम बात करें स्पेशल ऑपरेशन मेडल की, नॉर्मली तीन स्पेशल ऑपरेशन मेडल हैं वो कंसीडर किए जाते हैं अवार्ड के लिए, और सबसे ज़्यादा यहाँ पे पाँच मेडल हैं वो हर साल दिए जा सकते हैं। 2018 में special operation model, special operation medal को यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट किया गया था और यहाँ पे बात की गई थी कि इसको यहाँ पे हर साल थर्टी फर्स्ट जो अक्टूबर का दिन है, जिसको यूनिटी डे के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। अब देखिए कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर कितना इम्पोर्टेंट डे है कंट्री के पर्सपेक्टिव में। अगर हम बात करें उसी दिन हमारे यहाँ पे जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं उनका बर्थ यूनिटी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं उनकी मेमोरी के रूप में, और उसी दिन हमारी कंट्री की एक प्राइम मिनिस्टर हैं जिनकी यहाँ पे सेपरेटिस्ट जो कुछ लोग हैं उनके द्वारा यहाँ असैसिनेशन कर दिया जाता है। तो दो इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी जिन्होंने हमारे कंट्री के लिए काफ़ी कुछ किया है, कंट्री का डेवलपमेंट में काफ़ी कुछ कंट्रीब्यूट किया है, उनका मेमोरी में ये डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है। बेसिकली ये था स्पेशल ऑपरेशन मेडल के बारे में। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक की, next topic is about the Gangetic dolphin से रिलेटेड है। स्टूडेंट्स रिसेंटली नमामि गंगा जो हमारा एक प्रोग्राम है जिसके थ्रू बेसिकली यहाँ पे जो गंगा रिवर है उसको क्लीन करना है, तो वहाँ पे वाटर की जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव होने की वजह से कुछ एरियाज़ में कुछ एरियाज़ में वाटर की क्वालिटी इम्प्रूव होने की वजह से वहाँ पे गंगेटिक डॉल्फिन है उनकी जो संख्या है, उनकी जो प्रेजेंस है वो दिखाई देने लगी है। गैंगेटिक डॉल्फिन की वहाँ प्रेजेंस दिखाई देने की वजह से यहाँ गैंगेटिक डॉल्फिन ये टॉपिक है वो न्यूज़ के अंदर में था। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन की, तो ये एक फ्रेश वाटर स्पीसीज है, फ्रेश पानी के अंदर ये पाई जाती है, जहाँ पे वाटर की क्वालिटी सही होती है वहीं पे ये गंगेटिक रिवर डॉल्फिन पाई जाती है। गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन वर्ल्ड के अंदर में कुछ रिवर्स हैं जहाँ पे ये मिलती है, जिसमें आप गंगा का हिस्सा देख लीजिए, अगर आप देखें इंडस का जो हिस्सा है वहाँ पे ये मिलती है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें जो ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम है वहाँ पे भी आपको ये रिवर, ये जो फिश है वो आपको मिलेगी गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन की जो पॉपुलेशन है काफ़ी सही है, इसकी वजह से इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है। इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 का, उसके शेड्यूल वन के अंदर इसको प्रोटेक्शन दिया गया है, वहाँ पे इसको रखा गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें साइट्स की, तो साइट्स का जो अपेंडिक्स वन है उसके अंदर इसको रखा गया है और उसको इस यहाँ पे एंडेंजर्ड होने की वजह से यहाँ पे जो एनिमल्स हैं इनकी ट्रेडिंग ना हो, इनको प्रोटेक्ट किया गया है।
तो स्टूडेंट्स ये गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन के बारे में था। गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन जब वाटर के अंदर अपनी ब्रीथिंग प्रोसेस की वजह से वहाँ पे एक स्पेशल काइंड ऑफ वॉइस है वो रेज करती है, वो निकालती है, जिसकी वजह से इसको सुसु के नाम से भी जान, जाना जाता है। तो स्टूडेंट्स ये गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन के बारे में कुछ बातें थी। यहाँ पे आपको एक इम्पोर्टेंट बात भी पता होनी चाहिए, गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन को इंडिया का एक्वेटिक एनिमल के रूप में भी जाना जाता है और इससे रिलेटेड यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा है। तो स्टूडेंट्स आज हमने गैंगेटिक डॉल्फिन के बारे में देखा, जिसका जो आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड है। स्पेशल ऑपरेशन मेडल के बारे में देखा जो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के दिन दिए जाते हैं मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। मोरबी के अंदर जो इंसिडेंट हुआ है उसके बारे में देखा, वहाँ पे जो सिविल सर्वेंट्स हैं, जो एग्जीक्यूटिव के पार्ट हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में भी हमने डिस्कस किया, वो भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा स्टूडेंट्स हमने वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट के बारे में देखा जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा निकाला जाता है और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर जो पेरिस के अंदर लोकेटेड है उसके बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया। तो स्टूडेंट्स ऐसे ही कुछ नए टॉपिक्स के साथ हम डेली आपसे मिलते रहेंगे। आप रेगुलरली इनकी प्रैक्टिस कीजिए, रेगुलरली इनको रिवाइज कीजिए। तो thank you students, thank you very much.